नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Shabd Saran Agnihotri और स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पर, जहां हम डिस्कस कर रहे थे Teaching Aptitude के कुछ टॉपिक्स की। और आज का टॉपिक है, आज के डिस्कशन का टॉपिक है Teaching Models. Teaching Models बहुत ही छोटा टॉपिक है और इजी टॉपिक है, लेकिन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इम्पोर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि ये topic UGC NET paper one में तो काम आएगा ही आपको। इसके अलावा भी जैसे आप कोई टीचिंग से रिलेटेड एग्ज़ाम देते हैं, जैसे टेट हुआ, CTET हुआ, Super TET हुआ, वहाँ पर Pedagogy का जो कॉन्सेप्ट है वो आपके बहुत काम आएगा, जो मैं अभी आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करूँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो Teaching Models जो होते हैं वो किसी टीचर को एक एक प्लान ऑफ एक्शन देते हैं, एक पैटर्न देते हैं किस कि इस हिसाब से उसको क्लास में बिहेव करना है, क्लास में कौन सी मेथड लगाने हैं, वो एक Teaching Models एक टीचर को गाइड करते हैं। और बेसिकली अगर देखें तो दो मेन जो हैं कॉन्सेप्ट हैं या मॉडल्स हैं, एक है उसमें से Pedagogy और दूसरा है Andragogy. जब कोई टीचर किसी क्लास में इंटर करता है अपनी टीचिंग के लिए, तो उसके पास दो रास्ते होते हैं ज़्यादातर, एक होता है Pedagogy का और एक होता है Andragogy का। और ये पूरी तरह से टीचर के ऊपर डिपेंड करता है और क्लास के ऊपर डिपेंड करता है और बच्चों के बिहेवियर पर डिपेंड करता है कि कौन सा मेथड लगाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला मॉडल जो है Pedagogy. Pedagogy क्या है? Pedagogy एक कन्वेंशनल मॉडल है। कन्वेंशनल का मतलब यहाँ पर ट्रेडिशनल से है, यानी कि ओल्ड से है, और ये Teacher centred मेथड है। Teacher centred है क्योंकि यहाँ पर कि यहाँ पर जो सारी लर्निंग या टीचिंग होती है उसका जो मेन फैसिलिटेटर होता है वो टीचर ही होता है। टीचर जो है पूरी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को कंट्रोल करता है और बच्चे जो होते हैं, स्टूडेंट जो होते हैं, यहाँ पर पैसिव लिसनर्स होते हैं। वो सिर्फ टीचर की बातों को सुनते हैं, समझते हैं और नोट्स बना सकते हैं वो, लेकिन क्रॉस क्वेश्चन करने का उनको राइट नहीं होता है या उनको इजाज़त पहले नहीं दी जाती थी। फ़िलहाल जो मॉडर्न जो मॉडर्न जो मॉडर्न जो है Pedagogy उसमें मिलने लगी है अभी, लेकिन जो कन्वेंशनल मॉडल था जो Pedagogy का, उसमें उनको ये इजाज़त नहीं थी। उनको सिर्फ नोट्स बनाने और चीज़ों को सुनने की आज़ादी थी। तो ये इसीलिए ये जो मॉडल है उसको Teacher centred मॉडल कहते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि <clears throat> फाइव डोमेन्स और फेजेस ऑफ Pedagogy. <clears throat> यहाँ पर पांच फेजेस हैं किसी Pedagogy में जो प्रोवाइड करते हैं एक लर्निंग साइकिल बनाते हैं, लर्निंग साइकिल बनाते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं कि कैसे बच्चे लर्न करते हैं Pedagogy मॉडल में। तो सबसे पहले जब टीचर किसी क्लास में इंटर करता है तो वो इंगेज करता है बच्चों के साथ, इंगेजमेंट होती है उसकी। इंगेजमेंट होने के साथ में बच्चे बच्चे टीचर को और टीचर बच्चों को एक्सप्लोर करता है, उनको समझने का प्रयास करता है। एक्सप्लोरेशन में वहाँ पर उनकी नीड को देखता है कि क्या नीड है उनकी और किस हिसाब से उनको पढ़ाया जाएगा। उसके बाद में जो टॉपिक होता है या जो करिकुलम या सिलेबस होता है उसको एक्सप्लेन करता है बच्चों को। एक्सप्लेन करने के बाद में कुछ चीज़ें समझ में आती हैं एक्सप्लेनेशन में, कुछ नहीं आती हैं। जो चीज़ें नहीं समझ में आती हैं उसको और ज़्यादा इलेबोरेट करता है और इसके बाद एलेबोरेशन के बाद में उनको चीज़ें समझ में आने लगती हैं और चीज़ें जो समझ में आई हैं स्टूडेंट्स को उसका इवेल्यूएशन करता है लास्ट में। सबसे लास्ट में इवेल्यूएशन प्रोसेस आता है। इवेल्यूएशन इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये दोनों के ही काम आता है। टीचर के काम आता है कि वो किस तरह से उसने जो पढ़ाया है उसमें क्या कमी थी और बच्चों ने उसको कैसे लिया है और और, और फ्यूचर में उसको ये गलती नहीं करनी है। इसके बाद में आता है इवेल्यूएशन का जो फ़ायदा है वो बच्चों को मिलता है, वो किस तरह से कितना उन्होंने सीखा और किस तरह से अपनी जो पढ़ाई है उसको और आगे अच्छे तरीके से कंटिन्यू करते हैं। इसके बाद में आता है जो टर्म है Andragogy. Andragogy पूरे तरीके से पूरे तरीके से लर्नर सेंटर्ड मेथड है। यहाँ पर एडल्ट लर्निंग की बात हम करते हैं। एडल्ट लर्निंग की बात इसलिए भी करते हैं क्योंकि यहाँ पर टीचर का रोल थोड़ा कम हो जाता है, बच्चों का रोल ज़्यादा हो जाता है। सेल्फ डायरेक्टेड लर्नर्स आ जाते हैं, खुद से सीखने वाले लर्नर्स आ जाते हैं और जो लीड खुद से करते हैं अपने आप को और उनको अपनी पढ़ाई की ज़िम्मेदारी खुद लेने का प्रयास करते हैं। उनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है और वो डिसीज़न मेकिंग भी में भी अच्छे होते हैं। इसलिए ये मॉडर्न अप्रोच इसको बोल बोला जाता है और ये लर्नर सेंटर्ड अप्रोच है। मैं पहले ही आपने समझ लिया है इसको। और यहाँ पर मैंने दोनों जो Pedagogy और Andragogy का डिफरेंस है यहाँ पर लिख दिया। वैसे मैंने जो जितना अभी तक आपको समझाया है उससे आपको इसका बेसिक डिफरेंस समझ में आ गया होगा। बस यहाँ पर पॉइंट्स में मैंने लिख दिया है। तो teacher directed, learner directed, adolescence adolescence का मतलब होता है, एडोलसेंस मतलब होता है कि जो बच्चे होते हैं जो एडल्ट नहीं होते हैं उनको एडोलसेंस बोलते हैं। एडोलसेंस यहाँ पर एज नहीं है बट स्टेज है। जो बच्चे डिपेंडेंट होते हैं किसी और के ऊपर उसको उनको एडोलसेंस बोलते हैं। तो वही है वहाँ पर क्या था Pedagogy में जो बच्चे होते हैं वो डिपेंडेंट होते हैं टीचर के ऊपर, इसलिए उनको एडोलसेंस बोला गया है यहाँ पे। और एडल्ट होते हैं सेल्फ सेल्फ डायरेक्टेड होते हैं या कि खुद पे डिपेंडेंट होते हैं, सेल्फ डिपेंडेंट होते हैं, इसलिए उनको एडल्ट लर्नर्स बोला गया है। और अगर स्कूल के फेजेस के हिसाब से देखें तो स्कूल का एजुकेशन जो होती है ट्वेल्थ तक की इंडिया में वो Pedagogy के अंडर में आती है। और जो कॉलेज की जो पढ़ाई होती है या यूनिवर्सिटीज़ की जो पढ़ाई होती है यानी कि यूजी लेवल की और पीजी लेवल की, वो आपकी आती है Andragogy में। वहाँ पर बच्चे खुद से चीज़ें सीखने के लिए प्रेरित होते रहते हैं।
इसके बाद में एक टॉपिक और है, नया टर्म आया है अभी UGC NET paper one जो जो नया सिलेबस आया था उसमें जुड़ा हुआ है, लिखा हुआ नहीं है लेकिन ये कई बार देखने को मिल जाता है, इस पर क्वेश्चन बन चुका है एक बार। Huetagogy, Huetagogy में क्या होता है, सेल्फ डायरेक्टेड लर्नर्स होते हैं। यहाँ पर जो एडल्ट लर्नर्स थे उसके बियॉन्ड चले जाकर चले जा चुके हैं। जो जो लर्नर्स हैं जो पीएचडी कर रहे हैं या रिसर्च में जो परस्यू कर रहे हैं अपनी, उनको यहाँ पर उनकी कैटेगरी है ये। और यहाँ पर जो स्कॉलर्स होते हैं वो खुद से मोटिवेटेड रहते हैं हमेशा, उनके अंदर क्रिएटिविटी भी बहुत ज़्यादा होती है, सेल्फ एफिकेसी होती है और वो सारा सारा काम खुद से ही करते हैं। वहाँ पर टीचर की जो प्रेजेंस है बहुत ही ना के बराबर है। इसीलिए इसको हम इस, इसके लिए एक अलग कैटेगरी आई है या अलग जो मॉडल आ गया है या Huetagogy का मॉडल। उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ पर समझने को मिला होगा, जानने को मिला होगा कुछ चीज़ें, और कुछ चीज़ें हो सकता है आपको क्लियर हुई होंगी। Thank you guys, please like and share the video and subscribe the channel. Thank you guys, God bless you all.